कॉम्पिटिटी इंग्लिश के पैक्टि सेस्टन में आपका हार्दी कविनंदन है में मुन्नासर छप्रा से आज की इस बोकेब शिरीज में हम इडम सें फ्रेजेज की उपर चर्चा करेंगे तो आज की शिरीज का पहला शब्द इन ब्लैक और वाइट इन हिंदी लिखित में या लिखित इसके फोर अप्चंस का ए है यूजलेस बिकार बी है इन राइटिं लिखित में सी है इन शॉर्ट संचेट में और डी है इन फूल स्वीं जोर शोर से प्वेशन के हिसाब से इन ब्लैक और वाइट इन लिखित और इन फोर अप्चंस का भी है इन रायटिंग जिसे हम लिखित या लिखित में कहते हैं तो इस परकार इन ब्लैक और वाइट का एग्जेक्ट आनसर हमारा इन रायटिंग होगा Q2. A LEM EXCUSE. It means A SANTOSH JANAK BYAKHYA. इसके फोर अप्चिन का A है An UNSATISFACTORY EXPANATIONS. A SANTOSH JANAK BYAKHYA. B है A GOOD EXPANATION. सही BYAKHYA. C है Useless Talk. बिकार की बात. और D है ILL FEELINGS. बुरा एसास. Q2. A LEM EXCUSE. A SANTOSH JANAK BYAKHYA. और फोर अप्चिन का A है An UNSATISFACTORY EXPANATIONS. It means A SANTOSH JANAK BYAKHYA. तो इस परकार A LEM EXCUSE का EXACT ANSWER हमारा An UNSATISFACTORY EXPANATIONS होगा. Q3. Hand and Globe. Q3. It means Bहुत घनिष्ट. इसके 4 options का A है Very Difficult. बहुत कथे. Q3. B है Open. उपन इने में. खुला दुश्मन. Q4. C है Very Intimate. बहुत घनिष्ट. और D है Very Rude. बहुत कुरूर. Q4. Question के हिसाब से Hand and Globe बहुत घनिष्ट. और 4 options का C है Very Intimate. जिसका मतलब भी बहुत घनिष्ट होता है. Q4. Hand and Globe का Exact Answer हमारा Very Intimate होगा. Q4. A Hard Nut to Crick. इसके 4 options का A है A Foolish Search. Q4. बेकुत भरा सर्च एनिष्ट. बी है A Difficult Problem कठिं समस्या. Q4. C है An Easy Question असान प्रश्ण. और Q5. आजज़ाए An Expensive Thing खर्चिली वस्टू. या खर्चिले चिच. या महंगी चिच. तो यहाँ a hard nut to crack का मतलब बहुत कच्छिन या बहुत detail है और 4 अप्षन का इसमें B है और difficult problem कच्छिन समस्या तो इस परकार a hard nut to crack का exact answer हमारा difficult problem होगा question no.5 and last for better or worse it means हमेशा या सदा इसके 4 अप्षन का a है sometimes कभी कभी b है always सदा या हमेशा c है in good times अच्छे दिनों में और d है in bad times बुरे दिनों में या बुरे पलों में question for better or worse it means हमेशा और always का मतलब ही होता है हमेशा तो for better or worse का exact answer हमारा always होगा respected viewers एक बार फिर में इन सारे शब्दों को आपकी बेच रखना चाहूंगा question number one in black and white it means लिखित या लिखित में इसके four options का be in writing है जिसका मतलब लिखित में होगा तो इस परकार in black and white का exact answer हमारा in writing होगा question number two a lamb excuse it means असंतोष जनक ब्याक्या इसको भद्दा मजाक भी कहते हैं इसका exact answer हमारा question number three है hand and globe इसे हिंदी में बहुत घनिष्ट कहते हैं इसके four options का c है very intimate जिसका हिंदी में बहुत घनिष्ट होता है इस परकार hand and globe का exact answer हमारा very intimate होगा question number four है a hard nut to create का मतलब difficult problem होता है जिसे हम कठिन समस्या बोलते हैं four options का यह है a difficult problem जिसका मतलब कठिन समस्या और a hard nut to create का मतलब यह कठिन समस्या होता है तो इस परकार a hard nut to create का exact answer हमारा a difficult problem होगा और आकरी शब्द है for better or worse जिसे हिंदी में हमेशा कहते हैं इसका exact answer हमारा always होगा तो उमीद है आज की यह content आपको पसंद आएगी ऐसे ही interesting content के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए मती दें चैहें चैहें